Ye Desh Hai Hamara का दिवाली एडिशन, ये दिवाली श्री राम मंदिर वाली।
रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे रघुनाथाय नाथाय श्री सीताय पते नमः।
जय श्री राम, जय जय श्री राम।
मैं बाबरी मस्जिद आज भी कहता हूँ, मेरी आस्था है बाबरी मस्जिद।
आप उसको कहीं बाबरी मस्जिद लिखा दिखा दीजिए।
अरे अपने ही राम के नाम पे गरीबों को दे देते तेल तो शायद देश का ज्यादा भला होता।
किसी को टेसुओ बहाने हैं, आंसू बहाने हैं, बहाता रहे, लेकिन रामलला विराजमान हो गए हैं।
बाबर का ढांचा खत्म हुआ, रघुवर का मंदिर खड़ा हुआ।
नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं अमीश देवगन और आप सभी को दीपावली की आज हार्दिक शुभकामनाएं, क्योंकि हम उस संस्कृति से जुड़े हैं जिसमें कहा जाता है कि मन में राम, तन में राम, रोम रोम में राम है। और इस बार दिवाली तो सदियों तक याद रखे जाने वाली है, क्योंकि अयोध्या लाखों दियों से जगमग है, क्योंकि यह मौका बेहद विशेष है। करीब ढाई महीने बाद 22 जनवरी 2024 को अयोध्या में भव्य और दिव्य श्री राम लला का मंदिर बनके तैयार हो जाएगा, श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा हो जाएगी। लेकिन कुछ नेता इस शुभ मौके पर भी सियासी विलाप कर रहे हैं। congress के बड़े नेता राशिद अल्वी कह रहे हैं, क्या इससे पहले वाली दिवाली श्री राम नाम वाली नहीं थी क्या? एक मौलाना कह रहे हैं कि दिवाली का भव्य आयोजन करवाना सरकारों का क्या काम है? congress के प्रमोद तिवारी कह रहे हैं कि bjp वाले फ्रॉड कर रहे हैं। सवाल है कि अगर इस दिवाली राम भक्तों का उत्साह थोड़ा हाई है तो कुछ लोगों को, कुछ नेताओं को विशेष तौर पर यह इतना चुप क्यों रहा है? आज इसी मुद्दे पर दीपावली के दिन जनता के बीच होगी देश की सबसे बड़ी बहस। Ye Desh Hai Hamara में ये दिवाली राम मंदिर वाली।
आजकल मैं जहां भी जाता हूं वहां अयोध्या में बन रहे प्रभु राम के भव्य मंदिर की चर्चा चलती है।
पूरे देश में खुशी की लहर है।
अयोध्या करती है आह्वान, ठाट से कर मंदिर निर्माण।
सौभाग्य से भरे इस पावन कालखंड में मेरे मन में एक बात बार बार आती है, ram काज किने बिनु मोहि कहा विश्राम।
अयोध्या करती है आह्वान, ठाट से कर मंदिर निर्माण।
तो जिसके लिए हमारे पूर्वज बलिदान हुए थे, जिसके लिए उन्होंने संघर्ष किया था, जिसके लिए उन्होंने साधना की थी, हम अपनी आँखों से आज उस कार्य को मूर्त रूप होते हुए देख रहे हैं।
हमें गर्व है कि राम मंदिर बना, पर राम मंदिर का ठेका क्या भारतीय जनता पार्टी ने लिया?
इससे पहले की जो दिवालियाँ होती थी वो ram के नाम की दिवाली नहीं होती थी। क्या दिवाली पर भी राजनीति होगी?
सरकारों का काम मंदिर मस्जिद बनाना या दिवाली मनवाना या भव्य राम मंदिर का उद्घाटन कराना, ये सरकारों के काम नहीं है।
पार्टी का हिस्सा होने का मतलब ये नहीं है कि सच को सच और झूठ को झूठ ना कहा जाए। मैंने महसूस किया है कि congress में कुछ ऐसे नेता हैं जिन्हें राम मंदिर से नहीं, ram से भी नफरत है, हिंदुत्व से नहीं, हिंदू शब्द से नफरत।
तो क्या वाकई ये दिवाली राम मंदिर वाली है? और ये बात सत्य है और ये बात तथ्य भी है। मेरे साथ आज की इस बड़ी चर्चा में आप सबका अभिनंदन है। मेरे साथ कौन कौन है, आइए परिचय करा देते हैं। सबसे पहले महंत नवल किशोर जी का अभिनंदन है, जोरदार तालियों के साथ उनका अभिनंदन है। महंत जी खास तौर पर हमारे कार्यक्रम में शामिल है। मेरे साथ डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी है, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता हैं, पेशे से इंजीनियर हैं और राज्यसभा के सांसद हैं और भारतीय जनता पार्टी का सफर इन्होंने देखा है, राम मंदिर का सफर देखा है, आंदोलन से मंदिर तक का सफर देखा है। मेरे साथ इस चर्चा में विवेक श्रीवास्तव है, जो कि लेफ्ट के आइडियोलॉग है, जो शुरुआत से राम मंदिर की राजनीति के विरोधी रहे और इनका कहना था कि राम मंदिर की बजाय उधर कोई अस्पताल बन जाए, कोई आराम गृह बन जाए तो वो बेहतर है। मेरे साथ मौलाना साजिद रशीदी हैं, जाने माने मुस्लिम धर्मगुरु, उनका अभिनंदन है। मेरे साथ संजय गुप्ता है, शिवसेना उद्धव गुट के, उनका अभिनंदन है। आप तमाम लोगों का अभिनंदन है। लेकिन महंत जी, शुरुआत आपसे करते हैं। सबसे पहले तो आपको प्रणाम, और सवाल मेरा बहुत सीधा है, ये दिवाली क्यों खास है?
जी, जय श्री राम। जी।
ये दिवाली <laughs> से हिंदुओं की बड़ी आस है।
रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे रघुनाथाय नाथाय श्री सीताय पते नमः। पहले तो मैं सभी बंधुओं को पावन दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं व्यक्त करता हूँ। आप सबका विवेक और अज्ञानता समाप्त हो, आपके जीवन में निजता और ऊर्जा प्राप्त हो, ऐसी भगवान से कामना करता हूँ। हमारे लिए हर दीपावली राम राज्य की प्रेरणा प्रदान करती है, अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाती है।
जी।
हर दिवाली, हर त्यौहार हमारे लिए महत्व रखता है, परंतु स्वाभाविक है जिस दीपावली के बाद भगवान श्री राघवेंद्र सरकार अपने पूरे परिवार के साथ विग्रह रूप में ram जन्म स्थान पर जहां चौहत्तर युद्ध लड़े गए, लाखों ram बल, ram भक्त बलिदान हुए, उस जगह पर भव्य मंदिर बन रहा है, तो स्वाभाविक है प्रसन्नता तो होगी ना, आनंद तो होगा ही होगा ना। और जहां पर लाखों की संख्या में दीप जल रहे हों, लोग घर पे दीप जलाते थे, अभी आपने देखा है तीन चार साल तो हो गए, ज्यादा ही हो गए, हर वर्ष दीपों की संख्या बढ़ रही है।
जी जी जी,
वो केवल सामान्य कोई दीप नहीं है, वो ज्ञान के दीप हैं, विवेक के दीप हैं, जागृति के विवेक है, दीप हैं।
हर साल रिकॉर्ड बन रहा है।
और दीपक तो अंधकार को समाप्त करता है ना। और देखो साहब, दीप जिसे प्रकाश अच्छा नहीं लगता है ना, उसे हमारे यहाँ क्या कहते हैं आप सब जानते हो। हम सब तो प्रकाश के पुजारी हैं, इसलिए हमें तो बड़ी प्रसन्नता है। और सभी लोगों को जो थोड़ा भी भगवान श्री राम कृष्ण को या देश को अपना मानते हैं, ऐसे प्रत्येक व्यक्ति को उत्साह है, आनंद है, प्रसन्नता है। तो हम सबके लिए बहुत आनंददायक दीपावली है। भगवान करे इस प्रकार के दीपक जहाँ नहीं जले हैं वहाँ भी थोड़े जले।
जी जी, मैं विवेक श्रीवास्तव आपका रुख करता हूं। ये दीपावली खास है, ये दीपावली इसलिए खास है क्योंकि bjp ने एक वादा करा, आज वादा नहीं करा, 1989 1990 में एक वादा करा कि हम आएंगे, राम लला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे। और आप लोग आगे एक और सवाल लगाते थे, जब से नरेंद्र मोदी की सरकार आई, राम लला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, लेकिन तिथि नहीं बताएंगे, तारीख नहीं बताएंगे। अब तो तारीख आ गई, 22 जनवरी 2024 को राम लला का भव्य दिव्य मंदिर बनके तैयार होगा।
जी। <clears throat> जी।
तो इस दिवाली एक दीपक आप भी जला देंगे?
देखिए, अब मैं महंत जी की बात को आगे बढ़ाऊंगा। एक दीप जलाओ बच्चों, पढ़ाई लिखाई की जरूरत नहीं है, खुद पास हो जाओगे। अगर बीमार पड़ते हो फिर एक दीप जला लो, अपने आप इलाज हो जाएगा, दवाई और डॉक्टर की जरूरत नहीं है। पुल बनाना है, दीप जलाओ, साइंस अपने आप विकसित हो जाएगी। तो ये 21 लाख दीपक जो जलाए जा रहे हैं, अरे अपने ही ram के नाम पे गरीबों को दे देते तेल तो शायद देश का ज्यादा भला होता। ये गिमिक्स करने से कोई ram खुश नहीं होने वाला है।
ये दीप तो तेल मेल का काम करेगा भाई साहब।
सर
1990 में bjp कहती है हम ram मंदिर बनाएंगे, कोर्ट के अंदर, कोर्ट में केस लड़ा गया, कोर्ट ने निर्णय दिया, कोर्ट का निर्णय सबने माना, मुसलमानों ने भी माना, सबने कहा कोर्ट ने कह दिया चलो फॉलो करो। आप कहां से बीच में आ गए?
और आपका काम एज अ पॉलिटिकल पार्टी या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या मंदिर बनाना है? इंफ्रास्ट्रक्चर कौन बनाएगा, रोड कौन बनाएगा, अस्पताल कौन बनाएगा, स्कूल कौन बनाएगा? It is not the work of the government to make temples and mosques.
ji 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 जी। सुधांशु त्रिवेदी, देखिए आपत्ति तो है और वो घोर आपत्ति है, और आपके आ, साथी बैठे हुए हैं, आपके मित्र, वो कह रहे हैं कि अस्पताल नहीं बनाना चाहिए था, क्या स्कूल नहीं बनाना चाहिए था, और दीपक जलाने से कौन सा उजाला हो रहा है लोगों के जीवन के अंदर?
हमने तो कभी नहीं कहा कि दीपक जलाओ और अपने आप साइंस डेवलप हो जाएगी, मगर बचपन से पढ़ा है चरखा चलाओ अंग्रेज भाग जाएगा, एक गाल पे चाटा मारे दूसरा गाल आगे कर दो अंग्रेज भाग जाएगा। भाग गया था क्या ऐसे?
ऐसे ही भागा था अहिंसा से, आप नहीं माने गांधी को,
ऐसे ही भागा था। मान्यवर, वास्तविकता यह थी कि अगर महात्मा गांधी ने उस चरखे को प्रतीक बनाया था जहां पूरे राष्ट्र की भावनाएं संवेदना के साथ आके जुड़ी और उससे वो एक शक्ति मिली, नैतिक शक्ति कि अंग्रेजों को भगाने में सफल हुए, उसी प्रकार ये दीपक एक प्रतीक है जहां से सभी के मन में एक ज्योति उत्पन्न होती है कि वो खड़े हों राष्ट्र के लिए। मगर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अभी महंत जी कह रहे थे ना, कुछ लोगों को दीपक की रोशनी नहीं अच्छी लगती, उनको अंधेरा ही अच्छा लगता है, जिनके लिए रामचरितमानस में कहा गया शब्दशः न लिया जाए, सहज पाप प्रिय तामस देहा, जिनके मन में पाप होता है उनकी सहज प्रवृत्ति तामसी वैसे ही होती है। यथा उलूक ही तम पर नेहा, उलूक मतलब उल्लू की जैसे आसक्ति अंधेरे की तरफ होती है, कभी दीपक की तरफ नहीं होती है। वैसे कुछ लोग हैं सिर्फ अंधेरा देखते हैं। अब मैं जवाब देता हूं, इन्होंने बड़ा वाजिब सवाल किया कि राम मंदिर बनने से क्या हुआ था। जनाब, राम मंदिर ऐसे नहीं बना है। जब राम मंदिर बना है उससे पहले चार करोड़ गरीब लोगों को प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत आवास मिला है। उसमें तीन करोड़ महिलाएं हैं। मैं दावे के साथ कहता हूं जिनका रजिस्ट्री में नाम लिखा हुआ 2014 से पहले गरीब वर्ग की तीन करोड़ महिलाएं ऐसी नहीं थी जिनका नाम उसमें लिखा हुआ हो।
जी
और आपने कहा इंफ्रास्ट्रक्चर सैंतीस किलोमीटर पर डे की रोड बन रही है। इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट में हम इस समय नंबर वन के देश हैं, अमेरिका के से ज्यादा इंफ्रा। अब आइए, पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्थाएं सुन लीजिए, चौथे बड़े स्टॉक एक्सचेंज बने हैं, तीसरे बड़े ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर बने हैं, अरे चांद के अछूते कोने को छूने वाले देश बने हैं। उसके बाद जाके यह राम मंदिर की स्थिति आई है।
बस बोलते जाएंगे, आप लोग लपेटते जाइए, ये बोलते जाएंगे,
और मैं एक और बात, आप बोल रहे थे, मैंने बीच में नहीं बोला है,
नहीं, क्या हम चांद पे नहीं गए?
आप लोग यहां से सुनिए, यहां से निकालिए,
आप भी बोल रहे थे, जाके बच्चों से कहता हूं चेक करिए, चाइना इकोनॉमिक रिसेशन में है। अभी फिच ने रेटिंग जो है उसकी घटा के 5.2 से 4.5 की है, भारत की 5.5 से 6.2 की है।
यस यस
यह अंतर हो रहा है कि कैसे हम करके दिखा रहे हैं और आप करके दिखा रहे हैं।
जी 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 जी। अब आप जी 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 दस सेकंड और, then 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 Vivek Srivastava, I will come to you.
एक लाइन, मगर मैं पूरी बात तो नहीं कह पाया, सुनिए मान्यवर, एक लाइन, एक लाइन। आज की दिवाली क्यों अलग है? ये दिवाली आखिरी दिवाली है।
क्योंकि 2024 का चुनाव आ रहा है।
क्योंकि आखिरी दिवाली क्यों है? क्योंकि भगवान राम के श्री राम लला विराजमान के भव्य मंदिर में स्थापित होने से पहले की अंतिम दीपावली है। क्यों अंतिम दीपावली, मैं क्यों कह रहा हूं ये दीपावली इसलिए महत्वपूर्ण है? आपने कहा पहली दिवाली नहीं थी, हां, किसी जमाने में ताला लगा था, जब हम लोग बचपन में नारा लगाते थे लोकतंत्र की देखो शान, बंदी बने हुए भगवान। फिर उसके बाद ताला खुला तो हम लोग कहते थे तेरे भी जो मंदिरों पे प्रतिबंध लगा हो तो हिंदू कहलाना हमें छोड़ देना चाहिए, यह स्थिति थी। उसके बाद टाट के छप्पर में रहे भगवान राम, और वो भी अगर फट जाता था तो कोर्ट जाना पड़ता था। और उसके बाद श्री रामलला विराजमान इस केस में खुद पैरोकार थे, शायद आप लोगों को नहीं पता होगा, one of the respondent was Shri Ramlala विराजमान। मैं दुनिया में चुनौती से कहता हूं, हमारे भगवान एकमात्र हैं जिन्होंने कोर्ट में खड़े होकर अपना मुकदमा खुद लड़ा है और पूरी मर्यादा के साथ, सारी कानूनी वैधताओं के साथ अब जाके मंदिर वो बना है।
अब मैं रिस्पॉन्ड करूंगा
इसलिए मैं कहूंगा एक वो भी दिवाली थी जब उजड़ा हुआ गुलशन था, रोता हुआ माली था, आज महका हुआ गुलशन है, बजती हुई ताली है। एक वो भी दिवाली थी, एक ये भी दिवाली है।
तो एक वो भी दिवाली थी, एक ये भी दिवाली है।
जी
और आपने बोला कि दीपक जलाना, यही कहा गया ना कि दीपक जलाना सरकारों का काम नहीं है भाई, तो इफ्तारी करना सरकारों का काम होता था जो इफ्तारी करी जाती थी।
भाई, आप आप गरीबों को तेल देने के खिलाफ क्यों हैं?
जवाब देना पड़ेगा इसका भी आपको।
21 लाख दिए जला करके तेल जला रहे हो, मिट्टी जला रहे हो।
भैया, एक किलो तेल मिल रहा अस्सी करोड़ लोगों को, पता नहीं है क्या
चलिए कोई बात नहीं, सुनते जाइए, सुनते जाइए अभी आगे। इनको यही नहीं मालूम, अब मैं इनको काउंटर कर देता हूं,
तीस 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 तीस, ओके ओके सर।
इनको नहीं मालूम जी।
इनको मालूम नहीं। भाई पहली चीज, महात्मा गांधी का चरखा सिंबॉलिक नहीं था। वो कह रहे थे विदेशी वस्त्रों का बहिष्कार करो एंड मेक इन इंडिया करो। इनका मेक इन इंडिया नहीं कि मल्टीनेशनल को कह रहे हो आओ और 100% एफडीआई, इनका मेक इन इंडिया नहीं, वो गांधी का मेक इन इंडिया था और चरखा उसका प्रतीक था कि अपना सूत कातो और कपड़ा बनाओ। दूसरी बात, आप ये मुझे बताइए जी बिल्कुल,
अच्छा, एक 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 सवाल का मेरे भी जवाब दीजिए सर। आपने बोला गांधी जी तो चरखे से अंग्रेज भगा रहे थे, वो एक प्रतीक था, और रामलला, नहीं नहीं, मैं आप आपने बोला, आप ही ने बोला कि राम मतलब महात्मा गांधी जब चरखा चला रहे थे तो वो एक प्रतीक था, एक एक सिंबल, सिंबोलिज्म था, उस यही कहा ना आपने, आप ही ने बोला सिंबल था, एक स्वदेशी का प्रतीक था।
मैंने नहीं कहा, इन्होंने प्रतीक कहा, मैंने आंदोलन कहा, बिल्कुल नहीं, मैंने नहीं कहा, मैंने कहा स्वदेशी का प्रतीक था, स्वदेशी को शुरू करो,
अच्छा ये बताइए, भगवान राम के आगे दीपक जलाना किसी तरह का
मतलब चरखा चलाने से मैनचेस्टर की मिलें बंद हो गई,
बिल्कुल बंद होगी।
प्रतीक नहीं है?
मतलब चरखा चलाने से मैनचेस्टर की मिलें बंद हो गई, लंका शहर की मिलें बंद हो गई।
ये ये गांधी के विरोधी हैं, ये गांधी के विरोधी हैं, शुरू से रहे, किस विचारधारा को फॉलो करते हैं
आजा सुनिए,
जी मैं आ रहा हूं आपके
एक लाइन
मैं बोलना नहीं चाहूंगा।
पास, मैं आपकी बात और संजय
बोलूंगा, एक लाइन,
तो गांधी के विरोध से नहीं, गांधी
के पास आऊंगा।
एक लाइन,
को मानने से देश चला है।
अभी गांधी के ऊपर चर्चा नहीं है, राम पर चर्चा है।
एक लाइन। अरे भाई ये कहां आ गए स्वदेशी और विदेशी
गांधी जी भी हे राम ही कहते थे।
ये गांधी विरोध से, ये गांधी विरोध से
पे? ये तो सुनिए,
गांधी, आप जिस गांधी की बात कर
नहीं चलेगा।
अरे सुनिए
रहे हैं,
वहां हे
और सुन लीजिए,
जो जिस जिस आप महात्मा
राम ही लिखा है,
एक मिनट,
गांधी की बात है, वो महात्मा के भी अंतिम शब्द हे राम ही थे सर।
नहीं कोई
हे राम लिखा
तो बस
बात, राम
और सुनिए,
समाधि पे।
विरोधी कोई नहीं है, राम विरोधी
खत्म करिए। वो गांधी वो
उनका
कोई नहीं है,
गांधी जी भी राम के राम के ही भक्त थे, वो राम के ही भक्त थे गांधी जी भी।
राम विरोधी नहीं, भाजपा विरोधी हैं हम।
अरे ये देश
ये दिवाली,
सुनिए, एक लाइन में कह दूं,
राम का, ये देश राम का, मैं राम का, आप राम के, कहां जाएंगे हम?
ये दिवाली इनके लिए इसलिए खास है। बिल्कुल सुनिए,
अरे भाई भगवान ram, सुनिए,
ओके सर, एक सेकंड, एक सेकंड, एक एक करके।
इनके अब अब सुनिए, मैं बता देता हूं,
महात्मा गांधी का राजनैतिक दर्शन था ram राज्य, रोज का भजन था रघुपति राघव राजा ram, अंतिम शब्द था हे ram. मगर नेशनल और मल्टीनेशनल कहने वाले ये तो देसी पार्टी नहीं है, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया। कोई जाके चेक कर ले, अपनी पार्टी का नाम बताओ, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ India, Bharatiya Janata party, यह है भारत की कम्युनिस्ट पार्टी।
कुछ नया बोलिए तो हम आपकी पार्टी का क्या नाम है? तो इंडिया भी तो भारत है, इंडिया भी तो भारत है, इंडिया भारत नहीं है,
दोनों में जमीन आसमान की बात है। हमारा, अरे इंडिया भारत नहीं, ये है communist
अरे अब आप शांत होइए ना, अब उनको आने दीजिए।
इंडिया भारत नहीं है भाई।
party of India, Indian communist party नहीं है।
अब इतना डर गए आईएनडीआईए से, आईएनडीआईए की पार्टियों से इतना डर गए
विवेक जी वो आपको फंसा रहे हैं, मैं फिर आपको कॉन्शियस कर
अच्छा और
कि कह रहे साहब ये भारत ही नहीं है।
रहा हूं, आपको फंसा दिए हैं। रशीदी साहब, क्या आपको लगता है ये दिवाली वाकई खास है क्योंकि रामलला का मंदिर बन रहा है और चाहे कोई कुछ भी कहे, बीते गत वर्षों में हमने देखा है एक बदलाव आते हुए समाज के अंदर भी। Your reaction?
देखिए, मुझे याद आता है गांधी जी का वो वक्तव्य जब सरदार वल्लभ भाई पटेल ने उनके सामने सोमनाथ मंदिर की एक योजना रखी पुनर्निर्माण के लिए, तो गांधी जी ने कहा कि मैं आपका पूर्णतः समर्थन करता हूं और अच्छी योजना है, लेकिन याद रहे इसमें पैसा भक्तों का लगे, राजकोष का नहीं, राजकोष का नहीं। राजकोष समझते हैं आप? हाँ, समझ लीजिएगा इसको, इसको समझ लीजिएगा अच्छी तरह।
सरकारी पैसा।
ये जो भव्य दिवाली है ये राजकोष से हो रही है, इसमें भक्तों का पैसा नहीं है, ये समझ लीजिए आप। अगर उस महात्मा गांधी को, जिस महात्मा गांधी ने एक वस्त्र पहनकर अंग्रेजों को उनके घर तक छोड़ के आए और घुटनों पे ला दिया, उस महात्मा गांधी का मजाक उड़ाते हैं आज बैठ के, जिनकी कोई औकात नहीं, हैसियत नहीं, महात्मा गांधी का मजाक उड़ाते हैं। वो महात्मा गांधी जिसको सारी दुनिया महात्मा गांधी मानती है, आज हर आदमी जो भी चाहे खड़ा होकर मजाक उड़ाना शुरू कर देगा उनका। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं, दिवाली जैसे राशिद अलवी ने भी कहा, इसको हर आदमी जानता है। जब से आदमी पैदा होता है, अगर वो हिंदू समाज में है तो वो दिवाली मनाता है, ram के लिए तो मनाता है, किसी और के लिए थोड़ा ही मनाता है, ram के लिए मनाता है। तो इसमें क्या खास है? इसमें सिर्फ ये खास है कि दिवाली को इसलिए बढ़ा चढ़ाकर दिखाया जा रहा है। हर साल अपना रिकॉर्ड तोड़ते हैं योगी आदित्यनाथ ये साहब 5 लाख थे, अब के 11 लाख हैं, अब के 21 लाख हैं, और उसके बाद में पता नहीं 51 लाख हो जाएं, अपना ही रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं। क्यों?
आप कह रहे हैं आने वाले 10-15 साल तक ये चलता रहेगा कार्यक्रम,
सुनिए, सुन ली, सुन लीजिए, सुन लीजिए, चलता नहीं रहे। अरे जो 2024 में ख़त्म है। अब सुनिए,
मतलब 2024 में अगर सरकार जाएगी तो तो मतलब दीपावली इतनी भव्य नहीं होगी, यही कह रहे हैं ना आप?
अरे सुन लीजिए भा, भाई साहब सुन लीजिए, भाई साहब सुन लीजिए, मेरी बात, मेरी बात पूरी नहीं हुई, मेरी बात पूरी नहीं हुई।
जी जी जी।
मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ, इनके पास देखिए कितनी लाचारी प्रधानमंत्री के मुंह से आपको दिख रही है। जब देखा कि पांच राज्यों के चुनाव जा रहे हैं हमारे हाथ से, तो राम मंदिर को ले आए।
इन्होंने बोला कि पांच राज्यों में bjp हार रही है, इसीलिए bjp राम का नाम ले रही है। लेकिन फैक्ट यह है कि bjp जब कार सेवा हुई थी और जब विवादित ढांचे का गुंबद टूटा था, bjp ने अपनी चार सरकारें कुर्बान कर दी थी। उत्तर भारत में एक सरकार bjp की नहीं बची थी। यस यस, क्या गिर गई थी सरकारें?
कुर्बान करी थी?
गिरा दी गई थी, गिरा दी गई थी सरकारें, सरकारें गिरा दी गई थी,
कौन सी सरकार कुर्बान करी थी? उस वक्त में सुनिए, उस वक्त में तत्कालीन मुख्यमंत्री ने हलफनामा दिया था कि मैं मस्जिद नहीं गिरने दूंगा,
गिरा गिरा दी गई थी सरकार।
अरे तो हिमाचल, राजस्थान, मध्य प्रदेश की
कि मैं मस्जिद नहीं गिरने दूंगा।
अरे तो राजस्थान
केवल उत्तर प्रदेश का था,
सरकार बदल गई
मध्य प्रदेश की
बाकी राज्यों
झूठ मत बोला
हिमाचल,
सरकार क्यों गिरी थी?
करो, झूठ
राजस्थान, मध्य प्रदेश
एक सेकंड
मत
बाकी राज्यों में क्या हुआ?
सुधांशु, क्या हुआ था?
बोला करो,
मैं आ रहा हूं,
बाकी
एक भी सरकार
एक सेकंड, मैं है
राज्यों में क्या था?
नहीं गिराई थी, झूठ मत बोला करो।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने लिख के दिया, बाकी तीन राज्यों में क्या था?
यहां अनपढ़ लोग
वहां तो
यस, एक
नहीं
कोई बात नहीं थी।
एक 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 सेकंड,
बैठे हैं भाई साहब, यहां अनपढ़ लोग
बाकी चार तीन सरकारें क्यों गिराई गई?
एक सेकंड, नहीं नहीं
नहीं बैठे हैं, सब लोग पढ़ के आते
बाकी चार तीन सरकारें क्यों गिराई
नहीं
हैं।
गई?
नहीं, आप पढ़ के नहीं आए हो, आप
बाकी तीन सरकारें क्यों
हाँ पढ़ के आया हूं,
पढ़ के
गिराई गई?
आपसे
नहीं आए हो।
और
ज्यादा पढ़ के आया हूं भाई साहब,
नहीं नहीं, क्योंकि तीन सरकारें
बाकी सरकारें क्यों गिराई
बिल्कुल
और गिरी थी।
गई?
एक भी सरकार नहीं गिराई।
बाकी तीन सरकारें क्यों गिराई गई? हलफनामा तो एक ने दिया था ना, उन्होंने कहा था हम गोली नहीं चलाएंगे, तो गोली नहीं चलाई, उसमें क्या अंधविश्वास था?
किसने? नहीं नहीं, उसने कहा था मस्जिद नहीं टूटने दूंगा।
भैया हम 1528 से लड़ रहे हैं बानवे तक।
सुधांशु जी बैठे हैं, पूछिए।
सुधांशु, आप बताइए क्या हुआ था तब, क्योंकि आप तब भी, आपको पता है क्या हुआ था तब।
नहीं नहीं, मैं तो बहुत बहुत एक्टिवली इन्वॉल्व था। मैं आपको बताऊं, 6 दिसंबर से दो दिन पहले 4 दिसंबर उन्नीस सौ बानबे को शेषाद्री जी की लखनऊ संघ कार्यालय में प्रेस हुई थी और प्रेस वालों ने पूछा था, और मुझे याद है शायद टाइम्स ऑफ इंडिया का पत्रकार था जिसने कहा कि your government has given an affidavit that you will abide by the Supreme Court directive and Supreme Court had said that there should not be any construction activity on the site. तो उन्होंने कहा कि we will strictly abide by the Supreme Court directive and we will not do any construction activity. Then how you will perform the kar seva?
Hindi, Hindi का प्रयोग।
उन्होंने कहा we will do some pre construction activity. तो वो एक अलग बात है। मैं ये कहना चाहता हूं, जो बात आपने बात कही, कल्याण सिंह जी ने उसको ओन
मैंने गलत तो नहीं बोला ना? मैंने गलत तो नहीं बोला ना सर?
ये भी तो वही कह
किया था।
मैंने गलत नहीं
रहे हैं,
एक मिनट, एक मिनट,
बोला ना?
ये भी वही कह रहे हैं।
एक मिनट, पूरी बात सुन लीजिए।
नवल किशोर जी ने गलत बोला कि
कल्याण सिंह जी ने,
अरे एक
नहीं बोला
अरे भाई अपने अपने टर्न,
नहीं मना के कहा
सर? उनका बता
अरे let him, देखिए
निर्माण हुआ?
अपने
दीजिए ना।
ये
अपने टर्न।
छह
नहीं, उनका
देखिए,
दिसंबर को हमने
बता दीजिए।
अरे एक
कोई निर्माण नहीं
उन्होंने
सेकंड, एक सेकंड
किया।
एक मिनट,
उनको,
जो कहा कि गोली
एक मिनट, एक मिनट,
छह दिसंबर
चलाना वो उनका ठीक था क्या?
एक मिनट सर,
को हमने कोई निर्माण नहीं किया, कार सेवा
हलफनामा गोली
देखिए जो,
की थी।
अच्छा एक
अरे भाई
चलाने के लिए था क्या?
एक कर,
आप सुनिए, आप इसलिए फिर आप बीच में फिर डिस्टर्ब कर रहे हैं, आप डिस्टर्ब कर रहे हैं, झूठ आप बोल रहे हैं।
नहीं सर, हलफनामा गोली चलाने के लिए था क्या? ये झूठ क्यों बोलते हैं डिबेट में आके?
झूठ रहा बताओ
सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट में बाबरी मस्जिद वर्ड कहीं नहीं कहा है।
हलफनामा दिया था मस्जिद नहीं टूटने दूंगा,
कहीं कुछ कहीं।
उसने कहा था डिस्प्यूटेड स्ट्रक्चर,
गोली चलाने की तो बात ही नहीं थी वहां।
हाँ
विवादित ढांचा, और ये बाबरी मस्जिद कहते हैं।
गोली चला, मैं तो बाबरी मस्जिद आज भी कहता हूं, मैं बाबरी मस्जिद आज भी कहता हूं, मेरी आस्था है बाबरी मस्जिद, आप रोक नहीं सकते।
सुप्रीम कोर्ट का मजाक आप उड़ाते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने हमेशा डिस्प्यूटेड स्ट्रक्चर कहा है, आप उसको कहीं बाबरी मस्जिद लिखा दिखा दीजिए। और इतना ही नहीं, और फिर
नहीं, आपका ना आस्था ना
ये संविधान ने
तरीका है
वास्ता
इजाजत दी है मुझे,
अपने अपने टर्न,
है, वो तो राम जी की जन्मभूमि
नहीं
मेरे संविधान ने मुझे
थी,
नहीं, एक सेकंड, एक सेकंड,
इजाजत दी है,
वहां
एक सेकंड।
मैं आज
से आपका ना
बाबर ने ऐसा
भी बाबरी मस्जिद
आस्था ना वास्ता कोई
क्या करा,
कहता हूं उसको,
मतलब नहीं।
बाबर ने ऐसा क्या करा कि उसमें
मेरे लिए आज भी बाबरी
एक मिनट, एक मिनट।
आस्था है?
मस्जिद है।
राम राम, कमाल की बात है।
और अभी सुनिए रमेश जी, ये अभी बहुत ज्ञान दे रहे थे कि इतने दिए जलाए, वो तेल गरीबों में क्यों नहीं बांट देता। अभी देखिए, मैं पूछूं, ये बकरे काटे जाते हैं तो उसकी बजाय गरीबों को नहीं तकसीम कर दिया जाता है?
इन्ना लिल्लाह। आप बताइए,
तब कहाँ चले जाते हो?
बकरा बन जाएगा,
तब गरीब दिखाई
तो
बकरे की तरह मिमियाने लगेंगे, औकात नहीं
देगा,
डिबेट इस स्तर की हो जाएगी मैंने सोचा नहीं था।
है बोलने की। बोलिए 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 बकरों पे,
तब गरीब नहीं दिखता कोई,
ये कितनी
अब मैं
बोलिए बोलिए।
कितनी गिरी हुई स्तर की बात है।
दो बातें बोलता हूं, एक सेकंड, एक सेकंड।
तब गरीब नहीं दिखता।
वाह, क्यों तब
बकरे काटने का क्या हो गया यहाँ?
अरे भाई ठीक है, ठीक ठीक
भाई साहब तेल जलाएंगे,
अरे डिबेट राम मंदिर पे
ठीक है, ठीक
सुनिए,
है, बकरे
है, ठीक है।
दिए जलाएंगे तो
अरे भाई
काटने कहां से आ गया?
कहेंगे वो डिस्ट्रीब्यूट कर दो उसका तेल,
बकरे
एक
बकरे
आप आपके यहाँ बकरे नहीं काटे जाते, हिंदुओं में बकरे नहीं
और अब कहेंगे बकरे काटेंगे तो ये नहीं कहेंगे डिस्ट्रीब्यूट कर दो,
अच्छा ठीक है ठीक
काटे जाते,
दोनों बराबर की बात है,
है ठीक है,
हिंदुओं में गाय की बलि नहीं
गलत बात मत करिए।
चलिए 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 चलिए, ओके ओके
दी जाती, हिंदुओं में बकरे की बलि नहीं दी जाती।
इन्होंने
बताओ आप
नहीं दी जाती, बंद है, कुछ नहीं दी जाती
बोला सवाल आप, आप
क्या बकरे
हमारे
काहे परेशान हो गए?
काटने की बात करते हो?
सवाल तो इनसे था।
नहीं नहीं, क्योंकि
आपको अपनी आस्था का पता
अरे
क्योंकि
नहीं,
बकरे का जवाब इनको
क्योंकि पांच बारी,
आपको
देने दीजिए।
क्योंकि इस चर्चा में दो से तीन बारी, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, इस चर्चा में दो से,
वैदिक धर्म का पता नहीं, आपको वैदिक धर्म की जानकारी नहीं है। वैदिक धर्म में बकरों की और गाय की बलि दी जाती है आज भी।
अरे एक सेकंड आपका
अरे कहां
हमारे यहाँ कोई बलि नहीं देगा,
आप आप
लिखा बताओ, बताओ कहां दिया थी?
कोई बलि नहीं दी जाती,
अरे
कोट करो, ये बहुत उल्टा सीधा
कोई बलि नहीं दी जाती हमारे यहाँ,
नहीं लिखा है,
बोलते हैं।
कोई बलि
बोलिए, कोट करिए,
नहीं लिखा है, बलि नहीं
नहीं दी जाती हमारे यहाँ,
वेद के कौन से मंडल के कौन से सूक्त में कौन सा लिखा, बोलिए।
है, बलि नहीं। आप मना कर दो, आप मना कर दो बलि नहीं है।
कोई
फालतू फंड में कहीं भी कुछ भी बोल, कोट करिए, कहां लिखा है?
वैदिक धर्म में बलि नहीं, मना कर दो, मना करो, मना करो, आप बलि नहीं है।
बिल्कुल नहीं होता था, कहीं वेद में नहीं लिखा हुआ है।
क्या बात आप करते हैं?
फालतू में झूठ, झूठ पे झूठ बोलते चले जाते हैं।
झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ। दस साल हो गए इनको झूठ बोलते हुए, दस साल हो गए इनको झूठ बोलते हुए, आज भी बैठकर झूठ बोल रहे
और सुनिए एक बात सुनिए, एक मिनट मौलाना साहब, मौलाना साहब एक मिनट, एक मिनट, एक
एक मिनट एक मिनट एक मिनट,
हैं,
मिनट, एक मिनट मौलाना साहब,
विवेक विवेक शांत,
आज भी बैठकर झूठ बोल रहे
एक मिनट,
मौलाना साहब शांत शांत, अब
हैं,
एक मिनट मौलाना साहब, मौलाना
अब आप शांत होइए, आप शांत होइए,
दस साल से झूठ बोल रहे हैं।
साहब सुनिए, आपने वेद पढ़े? बोलिए वेद पढ़े?
आप मुझे सिर्फ इतना बताइए, धमकाओ नहीं, धमकाओ नहीं, नहीं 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 धमकाओ नहीं।
अरे वेद पढ़े कि नहीं बोलो? सुनिए, इसलिए क्योंकि ये बोल नहीं सकते वेद पढ़े, इस्लाम से खारिज हो जाएंगे, और उसके बावजूद कोट कर
आप बताओ बलि है कि नहीं?
फतवा जारी हो जाएगा।
हिंदू धर्म में बलि है कि नहीं?
रहे हैं, झूठ इनका साफ है।
ठीक है ठीक है ठीक है
ये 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 कह ही नहीं सकते
हिंदू धर्म में बलि है कि नहीं?
जी जी जी,
हिंदू धर्म में पढ़ा है, और जो उसने कहा है वो सच है,
हिंदू धर्म में बलि है कि नहीं?
इत्मीनान से, इत्मीनान से,
सारे लोग
आप नहीं मान सकते,
ठीक है, आप
जानते हैं हिंदू धर्म में बलि दी जाती है,
ये आपको पता है।
सुधांशु, आपने बड़ी सुधांशु का ए, ए, विवेक विवेक मैं आपके
सब लोग जानते हैं हिंदू धर्म में
ये
पास आऊंगा,
बलि दी जाती है।
बोल नहीं पा रहे कि इन्होंने पढ़े और
मैं फिर फिर मैं ऑडियंस के पास
अरे सब धर्म
भाषण दे रहे हैं, फतवा जारी हो जाएगा।
सवाल लेने आ रहा हूं। आपके कोई सवाल है? संजय गुप्ता इंतजार कर रहे हैं। संजय गुप्ता, वो वो बेचारे, वो देखिए, वो वो गठबंधन में भी अलग थलग हो गए, चर्चा में भी अलग थलग हो गए हैं।
हिंदुत्व के कट्टर समर्थक के पास आ ही नहीं रहे आप।
लेकिन संजय गुप्ता सर, नहीं नहीं मैंने नहीं करा, आप खुद अलग हो गए सर।
आपने कर दिया। नहीं, मैं अलग नहीं हुआ हूं।
जो
आज भी, आज भी
जो सबसे बड़े हीरो थे, आज क्या हो गया?
सबसे पहले तो मैं कहूंगा कि जय श्री राम,
जय श्री
जय श्री राम, जय जय श्री राम। बाला साहब ठाकरे, हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे का सपना जो है पूरा होने जा रहा है राम मंदिर बनने का, इसमें सबसे बड़ा त्याग अगर किसी ने किया तो वो सिर्फ ठाकरे परिवार और शिवसेना ही है, जिसने हमेशा ये चाहा कि bjp को केंद्र के शासन में ला करके हम राम मंदिर के बनने के रास्ते को साफ कर सके।
अब आगे सर,
और ये सपना सिर्फ हमारा नहीं था, हमारा और bjp दोनों का था। क्यों सुधांशु जी, मैं सही कह रहा हूँ? और गठबंधन में चाहे भले ही हम bjp के साथ थे या आज आप इसलिए हमें कहते हैं क्योंकि शायद congress के साथ गठबंधन में कुछ मामलों में है तो आपको लगता है कि, लेकिन गठबंधन में चाहे bjp के साथ रहे चाहे congress के साथ रहे, राम मंदिर पर हम जैसे खड़े थे आज भी वैसे ही खड़े हैं। किसी के साथ गठबंधन में जाने से मुद्दे नहीं बदलते। इस देश में सिर्फ एक ही पॉलिटिकल पार्टी ऐसी है जिसने ठाकरे परिवार और पॉलिटिकल पार्टी ऐसी है जिसने प्रभु ram, प्रभु श्री राम के मंदिर के लिए एक करोड़ रुपए का चंदा दिया। इसके अलावा आप दूसरी पॉलिटिकल पार्टी आप मुझे बता दीजिए जिसने एक करोड़ रुपए का चंदा प्रभु श्री राम के लिए दिया हो।
और आज भी congress के और congress के गठबंधन और congress के समर्थन से उद्धव जी जब मुख्यमंत्री बने थे, ये तब किया था, ना कि और congress
मतलब आप कह रहे हैं कि आपके गठबंधन का पार्टनर congress राम मंदिर के विरोध में है, उनको नाराज करते हुए उद्धव जी ने दिया था, इतनी बड़ी हिम्मत दिखाई थी।
किसी को न, किसी के नाराज होने ना होने पर शिवसेना ने या ठाकरे परिवार ने कभी ये सोचा ही नहीं। कोई नाराज होता हो हो ना होता न, ना हो, पर, परंतु प्रभु श्री राम के मंदिर के लिए जैसे तटस्थ पहले थे वैसे ही आज भी हैं। आज भी कुछ ही मामले में कुछ बदलाव
पर आपके गठबंधन के पार्टनर तो कह रहे हैं कि राम से क्या हो जाएगा, दिए जलाने से क्या हो जाएगा।
जो ये कहते हैं, ऐसे बहुत से लोग हैं हमारे देश के अंदर, मैं इन्हीं को कह रहा हूं, इन्हीं को भी कह रहा हूं, और जो ऐसे लोग हैं, बहुत से लोग ऐसे कहते हैं हमने इनका समर्थन नहीं किया।
नहीं, ऐसे बहुत से लोग नहीं सामने बैठे भाई,
मैं उनसे सिर्फ एक ही सवाल पूछता हूं कि हमारे घरों के अंदर ना हमारे बुजुर्गों की फोटो टंगी होती है, जो जिनको हम पूछते हैं, जैसे भी कोई एक भी आदमी मुझे ये कह के दिखा दे कि अपने पड़ोसियों की फोटो की, अपनी पड़ोसियों की फोटो उन फोटो के ऊपर लगा दे, वो जो ये कहते हैं अपने पड़ोसियों की किसी दूसरे रिश्तेदार की उसके ऊपर लगा दे उस फोटो को हटा करके, तो मैं मान जाऊंगा कि इनके स्कूल वाली बात और विद्यालय वाली बात और दूसरी बात है कि हाँ ये ठीक कहते हैं, गलत कहते हैं। यहाँ पर प्रभु श्री राम का जन्म हुआ, गलत के साथ नहीं है हम, गलत बातों के साथ नहीं है हम।
तो ये गलत के साथ क्यों है आप लोग? तो क्यों नहीं साथ नहीं है क्या इंडिया अलायंस में है आप लोग?
देखिए, एक घर में चार पॉलिटिकल पार्टियां, देशद्रोही पार्टियां तो नहीं है ये, ये हिंदुत्व विरोधी हैं, ये हिंदुत्व विरोधी पार्टियां हैं, लेकिन इनके हिंदुत्व विरोध को हमने कभी समर्थन नहीं किया। हम हमेशा हिंदुत्व विरोधियों के साथ ही खड़े रहे।
सर रामलला का मंदिर जैसे जैसे बन रहा है, कई कई सारी धुंधे क्लियर हो रही है।
बोला उसके लिए तालियां, हिंदुत्व विरोधी बोला उसके लिए समर्थन।
हिंदुत्व विरोधी है आप।
आप सुनिए,
ये ये bjp नहीं कह रही, आपके गठबंधन का एक पार्टनर कह रहा है कि आप लोग हिंदुत्व विरोधी है, congress हिंदुत्व विरोधी है।
कोई बात नहीं भाई, भाजपा के भाजपा के हिंदुत्व के बिल्कुल खिलाफ हैं, किसी धर्म विशेष के कोई खिलाफ नहीं है, हिंदू धर्म के बिल्कुल खिलाफ
इनके क्या, इनका क्या, शिवसेना के
देखिए, ये कुछ पॉलिटिकल पार्टी ऐसी हैं, कुछ पॉलिटिकल पार्टी ऐसी हैं,
नहीं है। भाजपा का जो हिंदुत्व है, पॉलिटिकल हिंदुत्व है, उसके खिलाफ है।
संजय गुप्ता का जवाब सुन लीजिए जरा, आप ही के पार्टनर है।
एक मिनट, कुछ पॉलिटिकल पार्टियां ऐसी हैं जो आज अस्तित्व में नहीं है, उनका सिर्फ एक ही कारण है जो अस्तित्व में नहीं है, जो विलुप्त होते जा रहे हैं, सिर्फ एक ही कारण है कि वो हिंदुत्व विरोधी है और राम मंदिर के विरोधी है।
महंत नवल किशोर जी, क्या आपका हिंदुत्व इसमें विश्वास करता है कि कॉन्स्टिट्यूशन को तोड़ करके एक भीड़ जाए और बिना कोर्ट के ऑर्डर के ढांचों को तोड़े?
पूछिए किसमें ये बताओ, 1528 सुनो पहले,
सुन लीजिए। और दूसरी बात जी,
नहीं नहीं, आप सुनिए, एक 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 करके अब महंत जी को मौका दीजिए, तीस सेकंड,
1528 में वीर बाकी ने किस कोर्ट में लिखित में लिया था? कहां से तोपें लगा दी थी? भैया कम से कम तीस हजार मंदिर तोड़े हैं। ये हमारी आस्था का विषय है और हमने कोर्ट का कहीं अपमान नहीं किया।
तो आप कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं मानते?
सुन लो पहले, हमने किसी कोर्ट का, किसी कानून का अपमान नहीं किया, किसी कोर्ट का अपमान नहीं किया।
तीस सेकंड सुन लीजिए ना महंत जी को आप।
बिल्कुल किया।
वहां हम केवल कार सेवा करने के लिए गए थे, कार्यकर्ताओं को रोका गया, वो हमारा अधिकार है।
आप भीड़ लेकर गए थे और आपने ढांचा तोड़ा।
प्रजातंत्र में काम ना करते हो।
आप भीड़ लेकर के गए और मोबोक्रेसी
आ, अच्छा, आप आप जब
अरे कहां उस ढांचे को रो रहे हैं सर, अब
अनकॉन्स्टिट्यूशनल है।
पार्टियां करते हो वो
वाली बात
ढांचा
कानून भी है।
कहां उस ढांचे को रो रहे हैं? वो ढांचा कब का ढह गया, अब मंदिर बन रहा है सर,
ये देश का राष्ट्रपति, ये देश का प्रधानमंत्री
ये भारत
उधर
चद्दर चलाता है वो ठीक है,
में
मंदिर बन के हो रहा है।
वो कानून के दायरे में है।
शेम का कारण बना।
मोदी जी और योगी जी ने हमारे सपने को जिसको साकार किया है और भी देश के अंदर, जो कि मैं कहना चाहूँगा, आज मैं सिक्सटी इयर्स का हो चुका हूँ और पिछले काफ़ी सालों से मुझे इतनी नॉलेज नहीं थी जो दस साल में मुझे नॉलेज आई है।
वाह, जय श्री राम।
जितना हमारे देश के अंदर हो रहा है, जितने रोड बन रहे हैं, मैं आज दिल्ली बदरपुर बॉर्डर के आसपास रहता हूँ, जो 40 साल पहले चाहे वो congress ने पास किया हो चाहे किसी ने किया हो, वो सपने मोदी जी ने पूरे किए हैं
एक मैं बोलना चाहता हूं,
congress ने तो रोका है।
पूरे देश के अंदर।
तो तो ये देखिए, ये चाहे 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 सड़क निर्माण हो, चाहे मंदिर निर्माण हो, एक साठ साल के व्यक्ति हैं, मैं उनका नाम नहीं पूछ रहा, साठ साल के व्यक्ति है, वो कहते हैं कि हम तो इतने सालों तक इंतजार करते रहे,
देखिए एक मैं फैक्ट बताऊं, सुनिए, ढांचे पे एक फैक्ट। अमीश जी मैं एक फैक्ट रखना चाहता हूं,
सुधांशु जी कुछ कह रहे हैं, सुन लो।
मैं कुछ कहना चाहता हूं,
लेकिन बनवाया तो इस मोदी नहीं,
नहीं नहीं, इनके कहने से क्या होगा?
सुनिए, मैं विवेक जी की विवेक
इस अमित शाह नहीं, इस योगी
इस देश में तोड़,
जी की बात पे टिप्पणी कर
आदित्यनाथ नहीं।
विवेक को विवेक दे दो,
इस देश में एक बड़प्पन सुन लीजिए, इस देश का बड़प्पन।
अब सुनिए, एक सेकंड, दस सेकंड,
दस सेकंड बोल रहा हूं मैं सिर्फ।
अच्छा बोलिए।
विवेक को थोड़ा विवेक दे दो।
एक चीज आप समझ लीजिए जो इस देश में बहुत अच्छी है, और जब ढांचा भीड़ ने तोड़ा, हमारी शर्मिंदगी हुई हर इंटरनेशनल फोरम पे।
कोई शर्मिंदगी नहीं है, गौरव का देश है।
सुन लीजिए पहले कि ये एक ऐसा देश है जहां पे माइनॉरिटीज के ढांचों को भीड़ जाती है, तोड़ के चली आती है।
ना ना ना, बताओ,
और पहले जहां हमारी नाक ऊंची होती थी कि मेरे देश में माइनॉरिटी का मुसलमान सुरक्षित भी है और उसका आदर भी होता
पीटो छाती।
ठीक है, जवाब जवाब सुधांशु,
है, हमारा मुंह काला हुआ था।
सर एक मिनट सुनिए, आज एक अपना घर बनाते हैं, आपको खुशी होती है, आपके परिवार को, बच्चों को खुशी होती है।
पांच सौ साल का होगा सर, पांच सौ।
ये तो राष्ट्र का निर्माण, जिन्होंने देश पे मतलब जो है सनातन धर्म की स्थापना की, हमारे श्री राम का अगर मकान बन रहा है, घर बन रहा है, तो आपको आपत्ति क्या है?
कोई आपत्ति नहीं है।
नहीं नहीं, आप ये जो आप डिबेट कर रहे हैं, ये आपत्ति है आपको?
आपको
आप आप मानते हो राम हम,
उनको बोलने दीजिए ना तीस सेकंड सर,
ढांचा तोड़ने से
आप ये मानते हैं राम हमारे हैं?
अपनी बात तो
नहीं, आपके हैं, बिल्कुल हैं।
नहीं नहीं, आपके राम नहीं है क्या?
नहीं नहीं, सबके हैं।
इनके नहीं है, फिर भी बोल रहे हैं।
आपके राम नहीं है तो आपको दिक्कत क्या है?
इस देश में राम की पूजा होती है, राम के कोई खिलाफ नहीं है, राम के कोई खिलाफ नहीं है, राम
आपको दिक्कत क्या है? नहीं, आपको दिक्कत क्या है?
ठीक है,
के नाम पे वोट
आप इस बात को
ठीक है, ठीक है, ठीक
के खिलाफ है,
मानिए राम हमारे हैं।
है, ठीक है, लेकिन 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 मैं सुधांशु सुधांशु
राम के नाम पे राजनीति मत करिए।
वहां पर कोई मस्जिद जैसी चीज नहीं थी, सिर्फ वो मंदिर था और पूजा हो रही थी, मंदिर का पुजारी अवेलेबल है। अगर ये बता दे कि वहां 6 दिसंबर बानबे को मस्जिद का मुतवली कौन
भीड़
बताता हूं अमीश,
था,
तंत्र को जस्टिफाई
अमीश, अमीश,
कोई भी नहीं था। एक मिनट,
कर रहे हैं,
अमीश, अमीश,
एक मिनट, अगर वो चीज गई
भीड़ तंत्र गलत है डेमोक्रेसी में,
सर सर सर
फिर
ये गलत है।
सर एक सेकंड, आप अपनी
ये भीड़ तंत्र
आपने गलत क्या है,
बात तो रखने दीजिए।
को कैसे जस्टिफाई कर रहे हैं?
आपने बात कर रहे हैं
अभी अब अभी
भीड़ जाए
भीड़ तंत्र को
वैचारिक,
और तोड़ दे किसी भी ढांचे
जस्टिफाई।
अब अभी ये
को।
अरे भाई मैं भीड़ तंत्र की भी बात कर रहा हूं।
वैचारिक वैचारिक भीड़ तंत्र क्यों?
अभी ये
अमीश, अमीश
एक सेकंड, मैं आपको मौका दूंगा।
जो बहुत बोल रहे हैं भीड़ तंत्र की बात, तो कश्मीर में हजारों मंदिर भीड़ ने तोड़े,
हाँ, फिर कश्मीर पे चले आए,
हाँ, घर जलाए,
मंदिर के नाम पे, तब इनके मुंह से चूने निकला।
फिर चले आए कश्मीर पर।
आप सुनिए, इतना ही नहीं भाई, क्या तरीका बार बार बीच में डिस्टर्ब करने
वो क्या था, वो क्या था?
अब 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 अब
का विवेक जी?
आप एक ही टॉपिक पे बात करिए ना, आप अयोध्या पे स्टिक
अब एक ही टॉपिक पे नहीं, उसी बात कर रहे हैं, मैं उसी
क्यों नहीं
करिए, don't divert.
पे बात कर रहा हूं।
भीड़तंत्र, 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 कश्मीर में
Why you are going to Kashmir? Ayodhya की बात करो।
अब ठीक है, आप शांत,
भीड़तंत्र नहीं था।
भीड़ गई, ढांचा तोड़ा, गलत था,
अरे अभी ऑडियो सुधांशु जी का जा रहा है, आपका जा रहा है, आप इतना अपनी बात
और
बिना कोर्ट की
रखिए,
इतना ही नहीं,
परमिशन के तोड़ा, गलत था।
आप अपनी बात को रखिए।
इतना ही नहीं, अभी सुनिए, इतना ही नहीं, अभी टॉपिक पे भी बताता हूं, सुनिए। और चरारे शरीफ जैसी मजार जला के खाक कर दी गई, कोई नहीं बोला। और मुंह काला की बात मुझे याद है, पौने ग्यारह बजे रात को बाला साहब ठाकरे जी का स्टेटमेंट मैंने रेडियो पे सुना, हमारे नेता डिफेंसिव में थे। बाला साहब ठाकरे जी से पूछा गया कि आपके पार्टी पे आरोप है कि आपके कार सेवकों ने वो ढांचा गिराया, तो बाला साहब ठाकरे जी ने कहा कि अगर मेरे कार सेवकों ने गिराया है तो मुझे इस पे गर्व है। बताओ किसका मुंह काला, इनका या इनका?
तो आप बोल दीजिए ना, तो आप बोल दीजिए, आप
बोलो मुंह किसका काला,
ये हमारा
समर्थन में हैं, आप समर्थन में हैं, आप
मुंह किसका काला? हो गया मुंह काला।
अरे ठीक
उसके बाद साथ
समर्थन में हैं, आप
ये हमारा
में बैठे,
समर्थन में हैं,
जी,
मुंह काला करके साथ में बैठे हुए।
तो इसका मतलब भाजपा, इसका मतलब
मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं,
सौ सौ जूते
भाजपा, इसका मतलब
आपके पास आ रहा हूं, आ रहा हूं।
तमाशा फिर भी
भाजपा इस फेवर में
लेकिन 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 लेकिन
सौ सौ
है कि
लेकिन
जूते खाए तमाशा फिर भी देखे।
भीड़ जाए और ढांचे तोड़े।
लेकिन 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 अब Ye Desh Hai Hamara में रुकेंगे एक अंतराल के लिए, लेकिन अंतराल के उस पार जनता जनार्दन की होगी राय, जनता जनार्दन के होंगे सवाल, युवाओं के होंगे सवाल। आप देख रहे हैं ये दिवाली राम मंदिर वाली। उद्धव ठाकरे की पार्टी के नेता कह रहे हैं कि हमें अपने साथ अब आप ले लीजिए।
नहीं ले लीजिए, नहीं कह रहा हूं मैं ना, मैंने ये नहीं कहा ले लीजिए, मैं ये नहीं कह रहा हूं ले लीजिए, मैं तो ये कह रहा हूं कि वो भाई, मैं तो ये कह रहा हूं कि वो भाई जिसने
जी हाँ, फिर क्या कह रहे हैं?
अरे तो कहना क्या चाहते हो?
25 साल, जिसने, एक मिनट रुकिए आप, आपका काम नहीं है, आप।
अरे कहना क्या चाहते हो भाई?
वेलकम बैक व्यूअर्स, आप देख रहे हैं Ye Desh Hai Hamara का दिवाली एडिशन। मैं आपको सुना रहा हूं एक भजन गायक कन्हैया मित्तल ने क्या कहा राम मंदिर के बारे में, और मुझे लगता है वो हर देशवासी को आज सुनना चाहिए, रिकॉर्ड का बटन ऑन करना चाहिए। और यहां पर जो व्यूअर्स बैठे हैं उनकी भी मैं राय लूंगा, और मेरा, मेरे को पूरी उम्मीद है कि आप लोग शालीनता से इस चर्चा को आगे बढ़ाएंगे, जो सबसे महत्वपूर्ण है। आइए सुनते हैं कन्हैया मित्तल ने ऐसी क्या बात बोली है जो आपको सुननी चाहिए।
समझना पड़ेगा इस बात को। 500 साल तक राम तंबू में थे, किसी का दिल नहीं दुखा, किसी का दिल नहीं दुखा। एक बच्चे की शादी को 10 साल हो जाए, उसकी धर्मपत्नी भी पूछने लग जाती है, हमारा खुद का मकान कब होगा, कब तक किराए के मकान पे रहेंगे, मेरी रसोई कहाँ है, तुम्हारे छोटे भाई का कमरा कहाँ है। वो सीता भी रोज राम को पूछती होगी कि राम, देश हमारा है, अयोध्या हमारी है, मगर हमारा महल कहाँ है, हमारा महल कहाँ है। सीता कहती होगी कि राम, त्रेता में तो हनुमान था, उसने हमारा राज्याभिषेक करवा दिया, क्या इस कलयुग में कोई आएगा जो हमारा राज्याभिषेक कराएगा? तब राम कहते होंगे, सीता चिंता मत कर, गुजरात से नरेंद्र मोदी आ रहा है जो हमारा करा कर जाएगा।
आप लोग युवा पीढ़ी के हैं, आपको क्या लगता है राम मंदिर बनने के मायने क्या है?
सर, राम मंदिर एक तो पहली बात बनना चाहिए, बन चुका है, बल क्योंकि वहाँ पर वह हमारी राम जी की भूमि है। और विवेक श्रीवास्तव जी कह रहे थे कि बाबरी मस्जिद का विवादित जो ढांचा था वह तोड़ दिया गया, वहाँ पे पहले मंदिर था, उसके सबूत हैं। आपको वह बाबरी मस्जिद जो टूटी उसके बारे में पता है, उसके मंदिर के बारे में नहीं पता।
ठीक है, ठीक है, जी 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 जी। और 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 एक सेकंड विवेक जी, एक सेकंड, मैं आपको मौका दूंगा।
कोर्ट के बेटा, बिना कोर्ट के भीड़ नहीं होनी चाहिए।
आप और किसी का कोई पॉइंट, कोई अपनी बात रखना चाहता है?
सर मैं ये कहना चाहता हूँ, जैसे चाइना, चाइना की लाइटों को छोड़ के हर घर में दिए जलने चाहिए और राम लला के मंदिर के लिए हम बहुत उत्सुक हैं और bjp पार्टी को हमारा बहुत बहुत धन्यवाद।
जी जी जी, आप कह रहे हैं कि चाइना का सामान छोड़ के वोकल फॉर लोकल होना चाहिए, तो आप सब भी वोकल फॉर लोकल है?
तो घर में भारत का सामान लेकर आ रहे हैं। चलिए, वोकल फॉर लोकल कौन कौन है, कौन कौन अपने घर में कौन कौन सी चीज लेकर आया है बताए।
सर हम इस बार जो स्पार्कल लाइटनिंग्स होती है इस बार कुछ इस बार हमने कुछ भी वैसा नहीं जला, इस बार हमने सिर्फ दीपक लाए हैं। जैसा कि श्री नरेंद्र मोदी ने कहा था 21 लाख दीपक दीपक तो हमने भी सोचा एटलीस्ट 21 दीपक तो हम अपने घर में ज़रूर जलाएं।
21 दीपक, 21 दीपक लेकर आए हैं। और कोई कोई अलग सी चीज लेकर आया हो तो बताए, वोकल फॉर लोकल के लिए बताइए, बताइए।
वोकल फॉर लोकल की बात करें तो हमने बंधनवार अपने घर में खुद अपने हाथों से बनाए हैं और सजावट का जितना भी सामान है, रंगोली के लिए हम लोगों ने कलर्स की जगह फूलों का इस्तेमाल करने का सोचा है।
जी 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 आ, अभी आपने सुना, विवेक जी को छोड़िए, आप अपनी बात को बोलिए।
सर ये विवेक यस सर। सर मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जब दीप जलाने से अंधेरा दूर होते हैं तो आप भी दीप जला ही लीजिए, क्या दिक्कत है?
जो जी दीप जलाने से अंधेरा दूर होता है, कर लीजिए। मैं आपकी बात आता हूं महंत जी, महंत
मैं एक लाइन सुना
अमीश अमीश
जी मैं आ रहा हूं आपकी बात।
दूं इस पे, एक पंक्ति।
महंत जी, जो बात कन्हैया मित्तल यहां पर कह रहे थे, इस बात को अगर आप सिद्धांतिक रूप से देखेंगे तो शायद इसके कोई मायने नहीं है, लेकिन तार्किक रूप से अगर आप इसको समझने की कोशिश करेंगे तो कन्हैया मित्तल ने एक बहुत बड़ा संदेश दिया। कोई सामान्य घर होता है, यहां पर भी बड़े सारे लोग होंगे, वो कहते हैं, अपना माँ बाप कहते हैं कि बेटा अब तुम कमाने लग गए हो, अपना घर बना लो, ब्याह हो गया है अपना घर बना लो, अपनी रसोई सजा लो, ये सब कर लो। लेकिन शायद ये किसी ने सोचा नहीं, किसी को आभास नहीं था। हम सब बड़े घर में रहते हैं, हम सब अच्छे घरों में रहते हैं, अपना काम करते हैं, लेकिन रामलला को अपना मकान, अपना महल, अपना मंदिर अब मिलेगा।
मान्यवर, ऐसा है, हमने कहा कि जब से हमारा मंदिर टूटा था 1528 से निरंतर हम युद्ध करते रहे, लड़ते रहे। पर क्या है कि स्वतंत्रता के बाद इस देश में दुर्भाग्य से हिंदुत्व की बात करना, हिंदुत्व को एकत्रित करना, एक आ, ऐसा मानने लगे थे कि ये चिमटा से छुओ मत, विशेषकर राजनीतिक लोग।
कॉम्युनल हो जाता है।
हाँ, विशेषकर राजनीतिक लोग डरते थे, लोग डरते थे लोग।
congress, लेफ्ट, समाजवादी पार्टी
निरंतर समाज को विश्व हिंदू परिषद ने पूरे समाज को एकजुट किया और गांव-गांव हम गए, सलाह लेकर के गए, ram ज्योति लेकर के गए कि भाई ram हमारे आराध्य हैं, ram हमारी अस्मिता है, ram के बिना राष्ट्र का निर्माण संभव नहीं है, विचार परिपक्व संभव नहीं है, बिना रामत्व के हमारी न गति न मति कुछ प्राप्त हो ही नहीं सकती है। और लोगों ने इस बात को समझा। हमने कभी भी किसी संविधान का दुरुपयोग नहीं किया, किसी को कभी किसी आस्था का आघात नहीं पहुंचाया। हमने केवल समाज को जागृत किया और प्रेरित किया। उस प्रेरित का परिणाम है हिंदू जागृत हुआ, भव्य मंदिर का निर्माण हो रहा है।
जी
और उन्होंने कहा है कि कोई भी पत्नी पूछती तो होगी जब उसका छत से पानी टपकता होगा कि हमारा घर कोई पक्का नहीं होगा, ये छप्पर नया नहीं होगा। उन्होंने जो कहा है बिल्कुल मार्मिक कहा है और हमको संदेश दिया है कि हमें स्वाभिमान के प्रतीक के साथ जुड़ना चाहिए। इसलिए मैं नौजवानों को कहूंगा, आइए जनवरी में भगवान की प्राण प्रतिष्ठा समारोह में हम भी जाकर के कुछ सेवा कर पाएं, भगवान के ram के कार्य पर पाएं।
भावनाओं में बहने से जीवन नहीं कटा करता।
आइए, हम आपको आदर करते हैं और निमंत्रण देते हैं, आइए अयोध्या और समारोह में सम्मिलित हो जाइए।
ठीक है, अब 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 सर, अब आप शांत रहिए ना, उनकी बारी है। जी जी मैं आऊंगा, मैं आप पक्का आपके पास आऊंगा, उसके बाद मैं आपके पास आता हूं।
जो संदेश दिया गया उसके कोई कोई बहुत बड़े मायने ना हो, लेकिन एक बात तो सत्य है कि गुजरात से नरेंद्र मोदी आया और उसी नरेंद्र मोदी के शासनकाल में ये मंदिर बन के तैयार हो रहा है।
भाई साहब, जब 9 नवंबर 2019 को सुप्रीम कोर्ट ने जब फैसला सुनाया, उसके कुछ तथ्य मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। ये सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट में मौजूद है, आज भी पब्लिक डोमेन में है, कोई भी देख सकता है। सबसे पहली बात जो सुप्रीम कोर्ट ने कही वो कही कि हमें ऐसा कोई सबूत नहीं मिला कि मंदिर तोड़कर मस्जिद बनी हो, नंबर एक। दूसरी बात सुप्रीम कोर्ट ने कही कि उन्नीस सौ उनचास में जो मूर्तियां रखी गई वो गलत तरीके से रखी गई। तीसरी बात सुप्रीम कोर्ट ने कही कि उन्नीस सौ बानवे में जो बाबरी मस्जिद टूटी वो इलीगल तरीके से, इलीगल शब्द है, इलीगल तरीके से तोड़ी गई। और चौथी बात सुप्रीम कोर्ट ने ये कही कि जो लोग इस मस्जिद को तोड़ने में, इस ढांचे को तोड़ने में शरीक थे, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। ये चार मुख्य बिंदु कोर्ट ने कहा। तो अब सुनिए, सुनिए सर, सुनिए, धैर्य रखिए।
मैं जवाब दे दूं
फिर कोर्ट के
जहां पे इन्होंने झूठ बोला।
तीस सेकंड है इनके पास अभी और।
पास, कोर्ट के पास एक विशेष अधिकार होता है 142। कोर्ट ने कहा कि मेरा यह विशेष अधिकार है 142, इसलिए मैं ये जमीन रामलला को देता हूं। अब सुन लीजिए दूसरी बात, नरेंद्र मोदी आए लेकिन राम जी के खड़ाऊ पर पैर रखकर आए और सरकार बनी। और आज भी देखा ना लाचारी आपने, जब देखा पांच राज्य निकल रहे हैं तो राम जी का ही नाम लिया, राम जी का ही नाम लिया।
ये लाचारी नहीं, विचार हैं, ये विचार
जी जी
ये लाचारी है,
हैं, लाचारी नहीं है,
ठीक ठीक ठीक।
ये मजबूरी है।
ये विचार हैं।
और पांच राज्यों के बाद मैं दावे के
अब सुधांशु जी,
और कोई कोई कानून ऐसे ही कह देगा जाके मंदिर बना दो।
साथ कह सकता हूं 2024 में बत्ती गुल है।
आज भी अयोध्या में आओ, साच रखे वहां पर, आप ही जाके देख लो,
देखिए आप, बत्ती गुल है।
नहीं नहीं, एक एक एक, एक आपने आपने एक आपने एक
जिस राम जी ने सरकार बनवाई थी
जो वहां खुदाई हुई उसके
वाक्य का इस्तेमाल
वही
जाकर
करा इस चर्चा में,
राम जी 2024
जाके देख लो, चश्मा लगा करके।
नरेंद्र मोदी राम जी की खड़ाओं पे पैर रख के आए हैं, ऐसा कोई बना नहीं है जो राम जी की खड़ाओं पे पैर रख सके।
में बत्ती गुल करेंगे। सुनिए, जिस जिस
पहली बात,
हाँ, खड़ा खड़ाऊ
सुनिए
पहली नंबर बात है,
सिर पे रख
सुनिए
सुनिए
करके आए,
सुनिए, इसको घुमाइए मत, इसको घुमाइए मत, घुमाइए मत।
इस बात को। दूसरी बात, नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी राम का सहारा ले सकते हैं, आप ये बोल सकते थे।
साष्टांग दंडवत किए वहां जाकर
जिस
राम राम जी की खड़ाओ आराध्य
के।
सुनिए,
है यहां के करोड़ों हिंदुओं के लिए, करोड़ों सनातनियों के लिए।
हाँ, आस्था का विषय हमारा वो
हाय हाय हाय,
सुधांशु,
देखिए पहली बात
घुमा दिया,
नहीं, इसमें मजाक की बात नहीं
तो एक टेक्निकल बात,
हाय हाय, घुमा दिया।
है, इसमें मजाक की बात नहीं है।
इतना तो डिफेंस ये भी नहीं करते जितना आप
नहीं, क्योंकि
नहीं, कोर्ट ने ऐसे ही
करते हो बीजेपी का,
ये
कह दिया।
एक मिनट,
क्योंकि ये किसी के धर्म की बात है, क्योंकि ये धर्म की बात है, क्योंकि ये हिंदू धर्म की बात है।
है? इतना तो ये भी नहीं करते जितना आप करते हो। कमाल है, बिल्कुल
आपके बारे में कोई
सुधांशु द्विवेदी,
पहली बात मैं इनकी बात
कमाल हो गया।
सुधांशु
इतना तो
कह दूं, अब
द्विवेदी,
सुधांशु भी नहीं बोलते बीजेपी के लिए जितना आप बोल जाते हो।
अभी अरे सुनिए मान्यवर, सुनिए तो
सुधांशु जी,
हद हो गई भाई।
अब हद मैं बताता हूं, इन्होंने जहां झूठ बोला, सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा, हाँ
सुप्रीम, मैंने झूठ बोला?
हाँ,
सर बात तो पूरी होने दीजिए, उसके बाद आपको गलत लगे तो कहिएगा।
अब आपके बीच में वो नहीं बोले, अब
मैं तो नहीं बोला,
मैंने सुप्रीम कोर्ट की बात रखी
आपके बीच में नहीं, ना ना ये अनफेयर
मैंने आराम से,
यूं कि
होगा, आपके बीच में वो नहीं
हाँ
मैंने झूठ बोला। वाह भाई वाह,
बोले, वो शांत बैठे रहे।
सुप्रीम कोर्ट ने यह लिखा कि कोई आर्कियोलॉजिकल एविडेंस नहीं मिला है, पुरातात्विक साक्ष्य,
एक मिनट शांत रहिए।
मैंने क्या कहा
पुरातात्विक, आपने कहा कोई सबूत नहीं मिला है, उन्होंने कहा
फिर?
बैक कमेंट्री नहीं,
अरे आर्कियोलॉजिकल और इसमें फर्क क्या,
पुरातात्विक सबूत नहीं है, दोनों। फिर आप बोल रहे थे मैंने डिस्टर्ब नहीं किया। हाँ मैं बता रहा हूं,
बैक कमेंट्री नहीं।
फर्क समझाइए ना, फर्क समझाइए क्या है।
हाँ फर्क बताता हूं। पुरातात्विक सबूत यह होता है कि खुदाई में नीचे कुछ दिखे। आज मैं आपसे कहता हूं 6 दिसंबर बानबे से पहले वहां पे कोई ढांचा था, इसका कोई पुरातात्विक सबूत आज नहीं है।
अरे
सिर्फ डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है, सिर्फ लिटरेरी एविडेंस है, आर्कियोलॉजिकल एविडेंस नहीं है।
इसलिए जब अगर आप ये बात
ये क्या मतलब हुआ?
इसका क्या मतलब हो गया?
कहते हैं तो सुप्रीम कोर्ट ने यह
इसका क्या मतलब हुआ?
इसका क्या मतलब?
कहा कि 500 साल पहले का आर्कियोलॉजिकल एविडेंस नहीं हो सकता।
बेसर पैर की बात, बेसर पैर की बात, झूठ झूठ झूठ, दस साल से झूठ बोलते आ रहे हैं और झूठ में लोगों को फंसा रहे हैं।
मैंने साहब बताइए, अब सुनिए, झूठ ये बोल रहे हैं 6 दिसंबर बाद, क्या तरीका है मौलाना साहब।
एक, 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 एक,
अब मैं आपका झूठ एक के बाद एक बेनकाब करता हूं।
स्टेप बाय स्टेप झूठ
फरवरी
आप अपनी बात
बोलेंगे आप।
86 में ताला खोला कोर्ट ने और कहा कि यह राम मंदिर है।
को बोलिए।
9 नवंबर 1989 को जब पहला शिलान्यास हुआ कोर्ट की परमिशन से हुआ। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को ढांचा गिरने के बाद वहां अस्थायी मंदिर की अनुमति सुप्रीम कोर्ट ने दी।
उन्होंने भैया 2019 का जजमेंट की बात करी है, and you are again diverting the debate.
30 सितंबर, क्या यार फिर Diverted. अरे भाई आप बेवकूफी की झूठी बात कह रहे हैं।
Sudhanshu Trivedi, please comment on 2019 judgment.
अच्छा ये बताइए 2019 का जजमेंट किसके बेस पे हुआ?
आप जजमेंट है, उन्होंने बोला 142, उन्होंने
एक मिनट
2019 का जजमेंट किसके बेस पे
142 बोला,
शांत रहिए, एक
हुआ?
बोलिए।
पूरी क्रोनोलॉजी बता रहा हूं।
मिनट शांत रहिए।
जिनको सिर्फ धर्म में आस्था नहीं, नास्तिक कहते हैं, अफीम की बात कहते हैं, उसके आप बेहुदेपन से सिर्फ बीच में डिस्टर्ब करने के लिए
अब अब धर्म पे आ गए। मैंने सिर्फ इतना कहा कि जो 2019 का
नहीं पर ये आप कितनी
आ जाते हैं, सिर्फ
पॉइंट है, कोई
लॉजिकल बात कर रहे हैं, आप
डिस्टर्बेंस करने के लिए आते हैं।
लॉजिकल बात।
ये इतना बचकाना और बेहुदा बयान है कि जब मामला हाई कोर्ट में जाता है तो सेशन कोर्ट की
सकता है इसके अंदर। यस,
बच्चों के
प्रोसीडिंग के साथ जाता है,
अरे भाई
सामने क्या झूठ रख रहे हैं
सुप्रीम कोर्ट में जाता है तो हाई कोर्ट की प्रोसीडिंग के साथ जाता है।
वो
ऐसा नहीं कि हवा में एकदम से सुप्रीम कोर्ट बोल देता है।
लास्ट में हम,
इसलिए मैं आपको लगातार कोर्ट के जजमेंट कोट कर रहा था। 2019 का भी जजमेंट कैसे हुआ?
हाँ बोलिए,
जब 2010 का जजमेंट इस आधार पे आया हाई कोर्ट का कि 2003 में वहां खुदाई करवाई गई, एक सबूत निकला, उसके आधार के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अब हमें जज
पढ़ के नहीं आए हैं आज। अरे जजमेंट है क्या ये बोलो, आधार मत बोलो। जजमेंट क्या है? 142 क्लॉज है
क्या जजमेंट?
बोलो
ना
या नहीं है?
क्या है
ना, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड।
इन्होंने बोला ना, इन्होंने बोला कोर्ट का
जजमेंट एक है कि मंदिर वही बनेगा, बस हो गया। जजमेंट है मंदिर वहां है और
ये सही तरीका,
विशेषाधिकार था या नहीं था, ये नहीं बोलेंगे।
बाबरी मस्जिद नाम की कोई चीज नहीं है, बस ये जजमेंट है, बात खत्म हो गई।
बिल्कुल सही, बिल्कुल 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 सही है,
इनके नमस्कार कर लो भाई साहब, सब आपको प्रणाम कर रहे हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल,
हाँ सही है, हमने
बिल्कुल सही,
क्या बात बोल रहे हैं?
प्रणाम कर लिया, ये सही है भैया,
हाँ क्या बोल रहे हैं भाई?
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल
ये सही है, सब प्रणाम करा आपको, सबने आपको
राम मंदिर तो नहीं
सही।
प्रणाम कर लिया।
दिया है क्या?
नहीं नहीं आपको प्रणाम कर लिया,
आपने इनको प्रणाम करा, अच्छी बात है, लेकिन
चलिए
इनको नमस्कार कर लो,
अच्छा पर ए, एक सेकंड, लेकिन देखिए
सर, नमस्कार करते हैं। कमाल हो गया,
नहीं बहुत अच्छी बात।
बार बार बोला गया, वो बार बार बोला, बार बार बोला गया जजमेंट क्या है, जजमेंट क्या है।
कमाल हो गया, कमाल हो गया, कमाल हो गया, हद हो गई, हद हो गई आज तो।
सुधांशु त्रिवेदी ने एक लाइन में जवाब दिया, एक लाइन में जवाब दिया।
आप।
जजमेंट यही है कि रामलला विराजमान अयोध्या में थे, हैं और रहेंगे। यह है जजमेंट, खत्म, इसके अलावा कुछ नहीं है जजमेंट। अब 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 कौन किस कहां था, कौन किसने मस्जिद बनवाई, बाबर कहां से आया, बाबर कौन था, यह कहानी खत्म हो गई। अब 2024 से नया अध्याय इस देश में शुरू होता है और वो अध्याय है रामलला का मंदिर। और अब किसी को टेसुओ बहाने हैं, आंसू बहाने हैं, बहाता रहे, लेकिन रामलला विराजमान हो गए हैं और अगले 100, 200, हजारों सालों तक वहां पर रामलला ही विराजमान रहेंगे, क्योंकि सत्य के तथ्य बड़े मजबूत होते हैं, चाहे झूठ कितना भी बड़ा हो लेकिन सत्य को डिगा नहीं सकता। यही है रामलला का मंदिर, सीधी सी बात यह है। बस इसके आगे, क्योंकि बार बार जजमेंट क्या है, जजमेंट क्या है, विषय वो नहीं है। अब
अच्छा कवर फायर था, अच्छा कवर फायर था।
बाबर का ढांचा खत्म हुआ, रघुवर का मंदिर खड़ा हुआ। बाबर का ढांचा खत्म हुआ, रघुवर का मंदिर खड़ा हुआ।
जी,
जिस ढांचे को, जिस बाबरी मस्जिद को बाबर के सेनापति मीर बाकी ने बनवाया, ये इतिहास में है। और उसके बाद कई हिंदू राजाओं ने उसको छुड़ाने के लिए कई बार आक्रमण किए कि हम अपनी उस मंदिर को वापस ऊपर लेके आ सकें, लेकिन उन्होंने अपनी कुर्बानियां दी, नहीं कर पाए।
ये इतिहास है ही नहीं।
और जिस ढांचे को बाला साहब ठाकरे ने जब गिरवाया, और इसका बकायदा सिर्फ एक ही शख्स है इस देश के अंदर, इस दुनिया के अंदर, जिसने कहा कि वो ढांचा हमने गिराया था।
ये बयान उद्धव ठाकरे से दिलवा दो, ये बयान उद्धव ठाकरे से दिलवा दो आप,
और उसके बाद, और उसके बाद एक, उसके बाद
अरे आपके सामने दे रहे हैं उनके प्रवक्ता,
मान जाऊंगा आपको।
दे तो रहा हूं,
अरे प्रवक्ता,
अरे
टीवी पे, नेशनल चैनल पे
अरे छोड़ो
भिगो भिगो के मार
दे रहा हूं,
प्रवक्ता, अरे
रहे हैं।
नेशनल चैनल पे दे रहा हूं, और क्या कोई मैं कोई कोई गुफा में दे रहा हूं क्या?
छोड़ो प्रवक्ता, हजारों फिरते हैं प्रवक्ता, कौन जानता था
ले
मैं किसी
प्रवक्ता को,
भैया
गुफा में नहीं दे रहा,
हजारों फिरते हैं प्रवक्ता, है छोड़ो,
क्या दिल से निकल गया, दिल में कितनी
मैं किसी गुफा में नहीं दे
मैं
नफरत भरी हुई है।
रहा, नेशनल चैनल पे बैठ के दे रहा हूं।
छोड़ो प्रवक्ता। उद्धव
क्या कह रहे हो,
उस ढांचे को
ठाकरे से दिलवा दो, उद्धव ठाकरे से बयान दिलवा दो, मान
क्या कह
संजय
ये कहते हैं कोई
जाऊंगा।
जी,
ढांचा ही नहीं था, ये कहते हैं मंदिर ही नहीं था, ये कहते हैं मस्जिद ही थी, तो
ये बयान उद्धव ठाकरे से दिलवा दो, ये बयान उद्धव ठाकरे से दिलवा दो आप,
अरे आप ही प्रवक्ता कह रहे हैं,
ये इतना बड़ा विवाद कैसे?
मैं मान जाऊंगा
वो कह रहे हैं
मौलाना भी तो बहुत घूमते हैं।
आपको। प्रवक्ता बहुत फिरते हैं गली गली,
देखो
अच्छा
देखिए एक मिनट
ऐसे
वैसे मौलाना कितने
सर,
मौलाना बहुत
छोड़िए प्रवक्ताओं को,
घूमते हैं?
अदालत में,
अच्छा,
वो गली गली नहीं रहते।
अदालत में कहा था बाला साहब ने इस बात को,
अरे ठीक ठीक ठीक,
अरे बहुत फिरते हैं प्रवक्ता
अदालत
अरे ठीक है,
भाई, अरे छोड़िए।
में कहा था, अदालत में, कहीं उधर उधर नहीं कहा था कि हमने गिराई है।
उद्धव ठाकरे ने आज तक नहीं बोला।
गिराने की बात तो जब बाला साहब ने की है तो वही
आप आप इस डिबेट के बाद
अपना
कहेंगे।
में प्रवक्ताशिप से बाहर हैं आप,
अपना भी नहीं बोलो।
इस विषय में कोई,
देख लीजिए।
अरे ये तो मतलब आप तो ऐसा कह रहे हैं,
इस विषय में कोई सवाल उनसे नहीं पूछा गया।
शिवसेना निकाल देगी आपको, शिवसेना निकाल देगी आपको,
आप तो ऐसा बात कर रहे हैं कि आपकी डायरेक्ट उद्धव जी से बात हो रही है।
हाँ बिल्कुल निकाल देगी। आप लिख लो मेरी बात, अगर इनको ना निकाल दिया गया तो बोलना।
नहीं, ऐसा नहीं है, ये सच्चाई है कि बाल ठाकरे जी ने किया। पर मेरा क्वेश्चन यह भी है कि आपने बाल ठाकरे जी ने क्यों bjp को छोड़ दिया? इतने अच्छे अगर आपका गठबंधन था, उद्धव
उद्धव ठाकरे, उद्धव ठाकरे
उद्धव ठाकरे बाला साहब
ठाकरे जी ने क्यों छोड़ दिया?
जी जी,
देखिए एक मिनट, सिर्फ एक मिनट, इससे बोल देता
ये भी गलत है।
फंसे बेचारे, फंस गए बेचारे, फंस गए हैं।
हूँ। हाँ, बोल देता हूँ। देखिए सुनिए, बाला साहब ठाकरे और शिवसेना एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी है जिसने 25 से 30 साल सत्ता के साथ समझौता किया और ये चाहा कि bjp केंद्र में शासन में आए। सिर्फ एक महाराष्ट्र ही था जिसको बाला साहब हमेशा ये चाहते थे कि हमारा मुख्यमंत्री हो। ढाई साल के लिए मुख्यमंत्री उन्होंने उस आदमी को नहीं, उस, उस व्यक्ति को, उस परिवार को नहीं दिया जिन्होंने केंद्र में इनकी सरकार बनाई। ढाई साल के लिए मुख्यमंत्री देना इनके लिए ठीक ऐसे था जैसे पांडवों को पांच गांव देना। मैं आज इनसे सिर्फ एक ही बात कहना चाहता हूं कि मैं कहना बहुत कुछ चाहता हूं, मगर मैं
लौट आओ, लौट आओ, तो आ जाओ, आ जाओ, लौट आओ संजय जी, लौट आओ,
चलिए कोई बात नहीं।
एक गाने के मजमून को
लौट आओ, आ जाओ।
ये देखिए, ये देखिए लाचारी, इसे कहते हैं लाचारी, इसे कहते हैं लाचारी।
शेरो शायरी में कह रहा हूं, एक गाने के मजमून को सुनिए, एक गाने के मजमून को शेरो शायरी में कह रहा हूं, एक गाने के मजमून को शेरो शायरी के अंदाज में
हाँ क्या कह रहे हैं आप?
ये कहना
कह रहा हूं।
आ, गा, क्या गाना क्या आप लौट चले, ये गाना गा रहे हैं, आप लौट चले।
बहुत कुछ चाहते हैं मगर प्रवक्ता हैं बेचारे।
नहीं नहीं, मैं कहना चाह रहा हूं कि मैं भूल जाऊं तुम्हें अब यही मुनासिब है, मगर भुलाना भी चाहूं तो किस तरह भूलूं कि तुम तो फिर भी हकीकत तो कोई ख्वाब नहीं।
<laughs> वाह भाई, आज तो कमाल कर दिया आपने।
जी जी,
यहाँ तो दिल का ये आलम है कि क्या कहें तुमसे, भुला सका ना मैं वो सिलसिला भी जो था ही नहीं। वो एक ख्याल, वो एक ख्याल जो आवाज़ तक गया ही नहीं, वो एक रफ्त जो तुम में हम में कभी रहा ही नहीं। मुझे याद वो सब भी जो कभी हुआ ही नहीं। अगर ये हाल है दिल का तो तुम मुझे बतलाओ कैसे उद्धव जी फोन उठाए और तुम्हें बतलाएं bjp को कि।
तुम कितने हमारे अपने हो या नहीं हो।
सर ये इंडिया गठबंधन का तो आज काम खराब हो गया है, आप लोगों का बहुत दिक्कत हो गई है। सुधांशु जी, मतलब मुझे नहीं लगता
नहीं, दिक्कत इंडिया गठबंधन को नहीं, दिक्कत
देखिए हमारे दिल
इतने स्पष्ट शब्दों
इनको होगी।
में तो यही बसते हैं,
में, एक सेकंड, और आपका क्या लेना देना सर?
हाँ
हिंदुत्व को मानने वाली दो ही तो पॉलिटिकल पार्टियां हैं, bjp और शिवसेना, और तीसरा है कौन?
आप आप भी आना चाहते हैं bjp के साथ क्या? तो फिर बात खत्म हो गई। अब आप क्या, आप देखिए, अब कुछ बचा नहीं है।
कोई नहीं है तीसरा और
हाँ, बात
अब मतलब
इस देश में।
बाकी ढोंग कर रहे हैं।
इनडायरेक्टली डायरेक्टली उद्धव ठाकरे, उद्धव ठाकरे की पार्टी के नेता कह रहे हैं कि हमें अपने साथ अब आप ले लीजिए।
नहीं ले लीजिए नहीं कह रहा हूं मैं ना, मैंने ये नहीं कहा ले लीजिए, मैं ये नहीं कह रहा हूं ले लीजिए, मैं तो ये कह रहा हूं कि वो भाई, मैं तो ये कह रहा हूं कि वो भाई जिसने
जी हाँ, फिर क्या कह रहे हैं?
अरे तो कहना क्या चाहते हो?
25 साल, जिसने, एक मिनट रुकिए आप, आपका काम नहीं है, आप बीच में बिना बात बताइए।
अरे कहना क्या चाहते हो भाई?
मैं तो ये कह रहा हूं कि जिस बाला साहब ने, अजी सुनिए आप, दे रहा हूं आप बीच में बताइए, मैं तो ये कह रहा हूं
वो जो देख रहे हैं ना आप, एक वीडियो चल रही, कहना क्या चाहते हो भाई?
आप बीच में नहीं, आप बीच में नहीं।
कि जिस बाला साहब ने और ठाकरे परिवार ने और शिवसेना ने 25 से 30 साल सत्ता के साथ समझौता किया, उनको आपको 2.5 साल के लिए मुख्यमंत्री दे देना चाहिए था।
बीच में तो हम ही रहेंगे।
तो बंद तो गए ढाई साल, अब बताइए अब क्या?
अब तो 5 साल बने, लेकिन आपके समर्थन से तो नहीं बने।
आ, देखिए जी जी देखिए, बाला साहब ठाकरे जी का ही ये समझौता था जब हम 117 और ये एक सौ सड़सठ लड़ते थे कि जिसकी ज्यादा संख्या होगी वही मुख्यमंत्री बनेगा। ये बाला साहब ठाकरे जी के समय का था, जबकि हम कम लड़ते थे, हमारी इनसे दुगनी सीटें थी, ऐसा कहीं पर वो नहीं था। चलो कोई बात नहीं, आज का विषय, आज एक मिनट, एक लाइन, राम के नाम तो मैं कहना चाहता हूं,
क्या राम में, चलिए मैं, मैं कहता हूं राम के नाम पर आप लोग एक हो सकते हैं क्या?
नहीं नहीं,
भगवान राम के लिए, राम राज्य के लिए रामचरितमानस में एक चौपाई है कि बैर न कर काहू संग कोई, राम प्रताप विषमता खोई। किसी से कोई वैर नहीं है और राम के प्रताप से विषमता भी समता में बदलती हुई दिखाई पड़ रही है। इसके लिए मैं मानूंगा यह भी राम का ही प्रताप है। और इधर आप देख रहे हैं जिन लोगों ने, अब सुनिए, जिन लोगों ने, सुनिए,
मैं आज एक बात कहना चाहता हूं, मैं सुधांशु जी को गले लगाना चाहता हूं राम मंदिर के बनने पर,
जी जी जी,
जिन लोगों ने, सुनिए, एक
राम मंदिर के बनने
नहीं नहीं आप आज
लाइन और बताऊं, महंत जी
पर, क्योंकि हमारा तो मुद्दा ये था
भाई साहब, भाई
को पता होगा,
और कोई मुद्दा ही नहीं था हमारा।
साहब डिबेट खत्म होने से पहले इस्तीफा लेना चाहते हो क्या?
अरे एक मिनट सर, इस समय शांति से
अजी इस्तीफा इस्तीफा क्या सरकारें चली जाए भले,
जी चल
सुनिए।
क्या फर्क पड़ता है।
जी जी जी,
रावण युद्ध में परास्त हो गया था तो उसके लिए भी कहा गया है, जगत विदित तुमरी प्रभुताई, सुत परिजन बल बरन न जाई। क्या तुम्हारा स्टेटस था और तुम्हारे खानदान का क्या स्टेटस था, परंतु राम विमुख असहाल तुम्हारा, रहा न को कुल तारन हारा। ये जीरो सीट पे आ गए, वो एक सीट पे उत्तर प्रदेश में आ गए, क्योंकि इस देश में सदैव से कहा गया है, जो मीराबाई को तुलसीदास जी ने लिख के दिया था, जाके प्रिय न राम वैदेही तजिए ताहि कोटि बैरी सम यद्यपि परम स्नेही। करते हैं कि हम
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत
मुसलमानों के खिलाफ और
धर्म की बात कर रहे हैं।
शुक्रिया आप तमाम लोगों का हमारे साथ जुड़ने के लिए।
इस्लाम के खिलाफ।
तो आज के इस खास एडिशन में, आज के इस बेहद खास एडिशन में ये दिवाली राम मंदिर वाली अयोध्या भी सजा दी है। फिलहाल इतना ही, आज के इस कार्यक्रम में इतना ही। आप सबको मेरा राम राम, नमस्कार, जय हिंद और वंदे मातरम।